हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल स्वाम अकैडमी तो आज हम आपको जानकारी देंगे यूपी पुलीस का फाइनल एजर्ट जो कटोप 2015 का यानि जिसमें अकलेस यादाओ के समय में भरती कराई गया था और दस वी और बारवी के नंब्रों पर आधायती यानि मेरिट पर आधायती तो जो हाई कोटन रोग दिती मगर फिर से बाहल कर दी गई है उसका जो फाइनल कटोप आया है यह है मेल जनल के लिए देखिए जनल के लिए 406.7 है और अबसे लिए 396.3 है अब समय के लिए drama ओर जनल के लिए 396.3 है यह जनल कौलिए जिन्होंने एक्जाम बद दिया था अपना मुतलब दसवी बार्वी के नंबर के लिए फोम भरा था होम गार्ड के लिए होम गार्ड के लिए भरती नहीं होनी थी और यह फीमेल जर्नल के लिए जो मेरिट गई है और 418.477 OBC के लिए 410.6, SC के लिए 357.9 और ST के लिए 370.23 यह फीमेल के लिए महिलाओ के लिए जो कटॉप गया है सिपाई भरती के लिए एक्स सर्विसमेन के लिए देखे जो एसके लिए बहुत पूर सहनिक हैं जो आर्मी या किसी और सर्विस करके आये हैं फिर उसके बाद मैं सिपाई की नौकरी करना चाहते हैं उन्होंने फॉर्म भरता अपना इनके लिए जो कटॉप गया है 312.97 गया है OBC के लिए 312.03 गया है SC के लिए 342 गया है यह एक्स सर्विसमेन के लिए और यह कटॉप ऐसा ही है आप हजने मतलग ना कि यह कटॉप कैसे बनाया देखे जो PSC के लिए कटॉप आया है PSC के लिए देखे जनरल के जो PSC के कटॉप आया है वो 370.2 है OBC के जो कटॉप है वो 395.53 है और जो SC के लिए कटॉप है वो 370 है ST के लिए कटॉप 370 है यह कटॉप जो UPPSC यानि जो 2015 में मेरिटों पर भरती होनी थी दसी और बारवी के नमबर जोड़कर उनका कटॉप दिया है वो भरती रोग दी थी High Court ने की अएसी कोई भरती नहीं मगर उसके बाद में बहाल कर दी गई है कहा है चलो आप इन भरती को एक रा सकते हैं तो उसके बाद में कटॉप आज़ारी किया है किसरकार ने आप अपन अपना कटॉप देख सकती है अगर आप इस कटॉप से ऊपर है प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद